गाईस आपको नीचे जो नाम देख रहे हैं वो सर्च करेंगे तो आपको ये आ जाएगा ये रीबर्ट इस्टोरी जो मुझे बहुत इस चैनल के अंदर आपको बहुत सारी रीबर्ट से रिलेटिव आपको आडियो बूक मिल जाएंगी मैंने इनका चेक एंड ये बहुत ज जल रहे होंगे तो उनका एड करूंगी वर्ण नए जो हैं मुझे मिलें उनको एड करूंगी जिसमें थोरा बहुत उनकी स्टोरी बताऊंगी क्योंकि किसी किसी का मैंने फुल और आडियो बूक आपको डाल के दिया अपने चैनल में तो चलो जानते इस कहानी के बारे में यह कहानी एक मासलाट से लेलेटिव है जिसमें हमारे हीरो को रीबट मिलने मतलब रीबट का होने का मौका मिलता है मतलब पुनर जनाब ओकी इतना तो समझी के कहानी की बेसिकली पॉइंट यह कहानी मासलाट की है तो बात यह है कि हमारे हीरो को मतलब उनकी जो बोल सकते फ जाते यंद वो पहुँँंच जाते किसी और दुनिया में यह भी कह सकते हैं या उस दुनिया में टूकिए उनके गलिम एक लॉकट रहता है अगे क्या होगा जब वो अपने पावर मतलब उन लोगों कोई अजात करके अपने पावर अखिटे करके क्या वो लड़की से बदला ले पैंगी क्या उनकी गल्फिंड कौने भई यह सारी जावाव आपको इस स्टोरी मिले जादा भी तो नहीं है पर जल्दी वो डालने की क अभी तक किसी भी वीडियो नहीं दी है यह निव स्टोरी है एंड यह स्टोरी थोड़ी बहुत आपको यूट्यूब की नई फेज पॉकेट एफेम के लगेगी बात है इस कहाने में हमारी हिरोएन एक जेल से बाहर आई हुई एंड वो बाहर आती तो उन्हें उनकी जो फ यूश्यू छे एंड फैमली में वो पतनी जो भी है दूर के साथ रिष्टेदार वाली कनेक्सन है भरी इस कहानी में और वो मानना चाहते है हमारी हीरोएन को एंड साथ में पतन है उनकी सौतेली मा भी है साथ सौतेली बेहन भी है मंगेतर भी निकला यह सारे इक सारे धोके बाज के कलेक्ट सर में आ गया तो अब चलो मैं बताती हूँ आगे क्या बात है बात यह है कि इसमें हमारे हिरोईन को सारे याद दास तो पता रहिए कि आगे क्या है पीछे क्या हुआ ओकी वो बीच में वो अपनी जान बचाने के लिए क्या करते यह आपको देखने को अच्छा लगया बात है कि इस कहाने मुझे अभी तक क्याद है थोड़ा बहुत तो वही बताती हूँ आपको इस कहाने में हमारे हे एक एक्टर की आर्टेस है और उनके फादर वह जबर दसती हमारे जसा को बोल सकते िप्टी विलनी उनकी सोटी बहन हे उनकी वो सेक्रेटटी मंती है वो धोके से अपनी बेहन को जो है वो वहां उस रूम में ले जाती है वहां वो उस आत्मी की हमारी हुएन सर पर माल देती और वहीं उसका डैट हो जाता है यह लोग खुद मारे मुझे तो लग रहा है उस डिरेक्टर को जो हमारी हुएन की साथ कुछ गलत करने कोसिस कर रहा था इस टैप की सिच्वेशन है मुझे भी तक याद है कहानी और यह जल्दी मुझे पॉकेट फ्रेम की मिल जा तो मैं इसका लॉंग विडो ला दूँगी और फिर अब मतलब वहां उन्हें पता तो है कि आखे क्या होने वाल है तो वो अपनी बगल में जो खिड़ी की रहती है हाँ होटल की वहां से वो जम्प लगा के हमारे हीरो के कमरें पहुँच जाते है और आखे क्या होगा आप तो जाते हैं बात है कि हमारे हीरो भी कोई आम इंसान तो है नहीं वो निकलिक बिने लिए इंसान और अमीर फैंगली से बेलॉग तो आखे क्या होगा यह सारी जानकरी आपको इस आडियो बुक में मिल जाएगे और यह अब लेबल ले बहुत सारे एपिसोड है और चलते हैं दिया कि रीबर्ट कलेक्शन में की स्टोरी है तो कहानी में होता कि है मैं बता दू कहानी में बात यह कि हमारी हिरोट जो पहली थी लब वो अई इस कहानी में पते क्या है हमारी गल एक कॉमिक बूक के अंदर नहीं घूसी है वो कई और ही दुनिया में पहुझी पुराने दुनिया में जहां मैजिक पावर वाली है इस कहानी की बेसिकली पॉइंट तो वहां से स्टार्ट करूए है उनके पहले अतीत से अरे पहले अतीत को छोड़ो भई अभी प्रेजेंट में क्या चल रहा है यह बता दू आपको इस स्टोरी की इस कहानी में उन्होंने तो मतल पारें बता दू इस कहानी में आपको हमारी जो गल करेक्टर है उन्हें जो उनके मंगेतर है और वो धोका नहीं देते उनकी जो मंगेतर जिससे हमारी हिरोइन की अगेजमेंट हूई है वो अच्छा इंसान है यह मुझे तो लग रहा है कि उन्हें बस धोका दिया जाता है इस टैप की बात है इस स्टूरी में एंड हमारे जो मंगेतर है हमारे हिरोइन के वो बुरे इंसान नहीं है बस उन्हें गलत दिखाया जाता है तो इस गलत दिखाने में हैं उनके मतलब विलन की साइट से, वो है मंतरी की बेटी, जो हमारे हीरो की साइट एक साल बड़ी है, इस टाइप की बात है, और हमारे हीरो के और वो सकती भी मतलब ले लिये, सकती पाली है, और हमारी हुरोईन सकती नहीं लिये, और हीरो के पास भी सकती है, तो इस टाइप की सिच्वेसन ह क्या इसमें नए hero आएंगे, या या मुझे पता नहीं, मतलब confusion, मैंने अभी तक आगे और नए सुना है story में, and story में बात यही तक है, and जो हमारे hero है, क्या जब हमारे hero है, जब translate होगे, रिवट होगे, पुनर जनम के बाद हमारे hero है, हमें तो पता है, hero के उपर ध्यान तो दे क्या हुआ तो यह मंतरी की बेटी विलन है इस टाइब की सिच्वेसन है एंड हमारे जो हीरो को नहीं है तो मुझे पता नी क्योंकि वो राज कुमार भी हो सकते जिससे हमारे हिरोईन की है बहुत anti-ziller है मतलब दिमाग वाली है कह सकते हैं बहुत अच्छी कहानी है and ice story काफी अच्छी है भई मतलब इसमें power वाली आगे situation and हमारी event के पस अब power आगे तो वह क्या-क्या करेगी and step की सारी बाते हैं अब चलते हैं नमबर फोर पे देखो इस टोरी बेसिकली ना इसमें नए हिरो आ सकते हैं नहीं गैरेंटी कम लग रही है एंड वो मंत्री की बेटी की सचाई तो हमारी हिरोइन पता लगाई लेगी क्योंकि वो जो पहले थी वो अब तो है नहीं अब हमारी वो फाइटिंग जो यूटूब में अबलेबल रहती उसकी गैरेंटी कम रहती है कभी मिलेगी कभी नहीं मिलेगे आपको बस मैं रिव्यू दे रही हूं मिले घटॉप सुन ले नहीं मिले तो मत सुन न कोई और धूझ लेना इतने सारे कलेक्शन तो मैंने इस आप सभी को बताती रहती हू कभी मतलब चैनल वाले डिलीट कर देता है यूटूब वाले डिलीट कर देता है कुछ ने कुछ इलिगल प्रॉब्लम हो जाती है इसे करने जब मुझे वह धूंडी थी तो मुझे नहीं मिला जिसमें दो गल्ल मैंने इसको फुल रिव्यू भी आपको दिया है कि जिसमें दो मैंने इसका फुल रिवू दे चुकी हूं फिर भी इसके बारे में चलो बात करते हैं इस कहानी में रिवर्ट तो होगी हमारी ही रिवेंग की एंड बात ही है कि उनके पस उनके एक भाई है बड़ा थोड़ा मतलब छोटा भाई है छोटी बहन है इस टाप की सिच्वेशन ह जब जिस सले में रिवर्ट हो गया है तो उसके पुरी अतित उन्हें पता चल जाते कि क्या होता है क्या नहीं इस कहानी में भी यही बात है एंड हमारे हिर्वेंग के पस कोई पावर नहीं रही पर उनके पस ऐसी पावर है या ऐसा दिमाग कह सकते है इतनी स्माट है कि वो दुनिया को जितने का पावर रखती है और इसमें पता है बात है कि इसमें क्यूट सी एक आपको डॉल टैप इन की छोटी बेहन दिखेगी और इसमें हमारे कपल भी बहुत कम नहीं रोमेंटिक की स्टोरी है अच्छे खासे हमारी हिरोईन की नाम है डैवल कुईन से बिजनस खौल देती हूं बात यह कि हमारे हिरोईन कुछ ना कुछ गलत फैमी है जिसके वज़े से वह हमारे हिरो से नफरत करती है और क्या गलत फैमी आपको फुल रिव्यू में बताई हूँ कि इनकी फैमिली के इस्टैप की है एंड जो भी स्मार्ट लड़किया है अगर दुनि अपने ज्यादा तो सूनी नहи होगी ऐसा मुझे लगरा है यह रिवर्ट कि मैंने नहीं कि कहीं सौर्ट रिव्यूद है नहीं कहीं लॉंग रिव्यूच ओके इस कहानी कि मुझे थोरी बहुत जो सीन समझागा उनका रिव्यूद दे रही हूं बात है में हमारे हिरो इनकी बोल सकते हूं लवर अंगेजमेंट कह सकते हैं या जिससे वो प्यार करते थे वही लड़की ने धोका देती है इस कहानी में एंड वो जो है ना वो लड़की वो राइवल कमपनी से मिली होती है या कह सकते है राइवल कमपनी हमारे हिरो की जो है वो ना उनकी गर्लफरेंड कह सकते हो इस टैप की बात है एंड फिर उन्हें मतलब कुछ सचाई उन्हें पता चल जाती है एंड फिर उनकी दूसमाने रा पिए और के सरी में घ्यार करूंपरें खुर्पर एक्स उनसे वह क्या करेंगी बदलेंगे स्टैप की सिच्वेसन मुझे लग रही और इसमें क्या इंकिया मनल में मैं की हम् लोग कि यह वाली आपको मिल जाएगा एंड यह जो ब्लैक में लिखा रहते हैं यह सार्च करो गए तो आपको यूटूब में अबलेबल हो जाता है ओके बात नहीं हो तो फोटो खीचो एंड जाके गूगल के सबसे फोटो रहते हैं उसमें जाके इसे देखो मिल जाएगी और यूटूब में यूटूब में अबलेबल है इतनी बस कहूंगी नौट जादा टाइम लेक्शन में सेवन नंबर पर यह स्टोरी इस स्टोरी में आपको रीबट हमारे हीरो बॉय के मिलेगी जो र ऐसे हमारे हीरो के लाइव में उनकी सौतेली फैपली ये फेमली ये वह बहुत अच्छी है and हमारी हीर्वेन के लाइव में उनकी सौतेली बोल सलत हुए चाचा चाची यह विलेंड्र की रोल में है ऐसा लगेगा आपको कहानी जब आप सुनोगे और रीबट और ली इस टेप से होती ही मैं बता दूँ आपको बात यह कि देखो जब भी आपका ना ओपिनेंट कह सकते हैं जो भी आप कहीं पढ़ते हो और आप फर्स्ट आ और वो सेकंड आए तो बिल्कुल इंसान से थोड़ा बच के रहनी चाहिए तो इसी तरह की बात इस कहानी में मतलब ल कर में हमारे हिरो की लाइफ की स्टेप से मतलब कुछ भी कर देते हैं तो यह बता दो कि इसमें मतलब हमारे हिरो की लाइफ में उनकी जो एक्स लवर कह सकते हैं या फर्स्ट गल्फेंड जो रिस थी कॉलेज की वो सामिल रहती है इस कहानी में एंड विलन की साइट से यह ह वाइब कह सकते हैं जो भी थी वो थी एनी श्टोरी में वो जो भी एटेटूट वाली थी वदला पहले कि वहवार वो सारे चेंज करते हैं एंड उने पहले पता भाई कि आगे क्या हनोय होने वाला है एंड पीछे क्या हुआ है तो वो किस टैप से अपनी लाइफ को चेंज क करने की कोसिस करते हैं आप इस ओडियो बुक में सुने के एंड इस्टोरी बहुत अच्छी है क्यूट सी है रोमेंटिक है नॉट आपको ज्यादा टाइम लगेगा हमारे हीरो की उपर की उसी कब होगी साधी इन सारे जवाब आपको इस इस्टोरी मिल जाएंगे बता दू पहले ही साधी इन दोनों की पहली हो जाती है आपको दिखा जगा एंड उसके बाद है तो मतलब हमारे हीरो अभी तक हमारे हीरों कि पेस नहीं देखे जब आप रिबट जब आप सुनोगे तब ओके तो बिल्कुल जाके एक बड़ चेक आउट जरूर करिए एंड अब चल करना जो भी चीज ना मिले तो बिल्कुल ओड़े बुक ना मिले कमेंट करिए मैं ढूंड किये कहीं ना कहीं से पत लगा कि आपको दे दूंगी तो चलते हैं नंबर एट पर यह आती है स्टोरी एंड आपको जो ब्लेक के नीचे जो नाम देख रहे है रिबर्ट रिबॉं बात है इस कहानी में हमारे हीरो की रिबर्ट होती है एंड कि स्टेप से बता दूं मैं आपको हमारे गल की लाइफ बताती हूं पहले बात है इस कहानी में हमारे गल की लाइफ की दूसमनों उनकी खुद की फैमिली है एंड मुझे लग नहीं रहे कि उनकी वह सगी फैमिली यहां से thou a teli family से कम नहीं है komt यहां से connect होता है một मतलब घुर होता है हमारे की इस बातीं कि हमारी चिछुन से गर्ल केरेक्टर है जो छोटी बेबी थी तब हो हमारे हीरो के family से मिली है यहां इस family में बहुत अच्छे लोग है हमारे heroine को पहली जानते आप कह सकते हैं और अच्छी का सी property हमारे heroine की नाम पे है तो GUYS हम लोग थे हमारे heroine के पस बहुत सारे property है बात यह कि हमारे heroine की जो लाड़ा है या जो भी उनकी बड़े family थे head थे उन्होंने हमारे heroine के उपर साथ property रखी है या उनके साथ जो भी उनकी mother father है वो सौतेली type है मुझे तो लग रहा है कहानी में बात है कि हमारे heroine को मारा जाता है किसके दोरा हमारे जो heroine के family member है उनकी जो head है जैसे कह सकते हमारे heroine की mother ने mother ने father वो हमारे heroine को मानना चाहते है तो बता दू connect के step से हमारे hero की family यहां तक तो बताई चुगे थे कि हमारे heroine की family अच्छी है बात है कि हमारे heroine बचपन में खो जाती है और कुछ निसानों के वज़े से वो अपनी family से मिलते और वो कुछ दिन हमारे hero की family के साथ रहते है और उतना ही समय हमारे heroine से like करने लगते है पर उन्हें जब एहसास होता है तब तर देर हो जाती है हमारे heroine की साधी ते हो जाती है और उन्हें लगते है कि वो जिससे साधी करी है वो अच्छा इंसान है पर उन्हें बात में पता चलता है कि ये इंसान खुद हमारे हीरो को मानना चाहता है किसके लालच में उन्हें उन्हें साधी की पता है प्रॉपर्टी के लालच में एंड हमारे हीरो की साधी भी हुई निया तो यहां से आपको फिर रिबर्ट होती है इन दोनों की डेट हो जाती है, तो रिबद होती है हमारे हीरो की, फिर उन्हें तो पता है कि मतलब accident होता है किसी जगा में, तो उन्हें अपने आइस ओपन करके देखते हैं, तब उन्हें पता चलते हैं, मुझे तो कुछ हुआ नहीं, अपने हाथों सब सब चेक करते हैं, उ मुझे जब एहसास होता है कि अभी मुझे रीबर्ट होने का मौका मिल है तो लाइफ चेंज करने के लिए अपनी मतलब फैमिली से पहले मिलेगा सायद एंडिया या सायद हमारी गर्व करेक्टर से मिलने जाएगा उनसे साधी के लिए सिधा धंकी देखे आएगा बहुत मज देंगे एंड हमारी हीरो से होगी तो आगे क्या क्या मतलब मुसीबत आएंगी आपको देखने को मज़ेगा अच्छे लगे इस टोड़ी भई एंड हमारी हीरो के ज्यादा लाइफ अभी देखी कहा है तो इस टाइप की बात है अब चलते है नमबर एट पे क्योंकि अभी न्यू न्यू कलेक्शन अभी आने वाली है टॉप नाइन पर यह स्टोडी बात है जो भी कलेक्शन है यह सारे एकसरी न्यू है साथ मिल जाए मतलब जो भी मतलब लाश्ट यह 9 और 8 है न यह तो आपको मिली जाएगा ओडियो बूक में इसकी गैरेंटी दे सकते हूं लोग जल्दी खतम क्या जाए बात है इस टॉप 9 पर इस स्टूरी में हमारे जो हीरो है उनको ना मतलब उनकी दो मतलब कह सकते हैं की गर्फेंट साथ में उनके जो दोस है उन्दोनों धोका देते हैं एंड मतलब इनकी मतलब यह ना बीजनस वाली स्टूरी रिबर्ट का क लादी उसके बाद मतलब उनकी जो college की जो girlfriend थी वो निकली villain की side ऑंड उनका जो एक डोस है जो college का वह भी villain का है तो इस टेप की बाते हैं यह हमारे hero को जब मतलब यह जो इनकी फैमिली ना है यह जो दूसमन लोग है villain लोग इन लोग खतम कर देते हमारी hero की family साथ इसमें इस्टोरी में बेबी केरेक्टर भी आपको मिल जाएगा एंडो इस्टोरी बहुत अच्छी यार रोमेंटिक है मतलब वो अपनी गलतिया किस टाइप से सुधारेंगे यह आपको देखने में ज्यादा अच्छा लगेगा मतलब देखो बात ही कि हमारे हिरो की पहली सा चाहिए बता दू तो देखे इसे जो रिबर्ट के स्टोरी थी वो प्योर लब रहती है नॉट ट्रेंगल यह भी है मतलब गैरेंटी आप मैं दे सकती भाई मैंने जितनी भी स्टोरी सुनी है उसमें मतलब अर जब गलती का हैसास हो जाता है कि हाँ भाई हमने गलत इंसान ह हमने अच्छे इंसान को छोड़के गलत इंसान की साइड ली यह सब बाते हैं तो ओके तो इस्टोरी बहुत अच्छे है चलते हैं टॉप 10 पर क्योंकि वह बेस्ट टैंड मैं उसको जल्दी फुल रिवू लाँगी क्योंकि वह इस्टोरी बहुत अमेजिंग है तो चलते ह हैं टॉप 10 रिवर्ट कलेक्शन में यह 10 नंबर पर आती इस्टोरी मतलब यार बहुत अच्छे इस्टोरी है और मैं इसका फुल रिवू लाँगी बता दू कि यह स्टोरी में देखो रिवर्ट तो होगी साथ में और क्या क्या जो सप्राइजिंग बाते हैं वो सिर्फ ट प्राइबल टाइप हो जाएगा फिलिंग आएगी और हमारे इस्टोरी में हमारे गल के पास एक अलगी जो हम लोग पॉकट एफम की स्टोरी सुनते ना वो आर्मी वाली वह उसी के टाइप हमारे हिर्वेंट के मैंट में एक चीप है ओके जो उसे उसके बॉड़ी में क्य लब यही सर्च करना एंड में इस्टोरी कर लोंग वीड़ो लांग उसमें इसके जानकारी देख लेना ओके प्लीज अब यह वीड़ो यहीं तक एंड कर त्यार क्योंकि वीलन इसमें बहुत सारे सबसे पहली बात तो है कि हमारे हिर्वेंट की मतलब उन्हें मारने की से गैरेंटी की यह बैस्ट स्टोरी है तो बैस्टी रहती है समझें अभी आडियो प्लग्द है बात में नहीं मिलेगा तो गैरेंटी नहीं तो जाके जरू सुने एंड यह वीड़ो यह तक एंड होती है इसका मैं लॉंग वीड़ो लांगे उसमें इसके सारे सारे राज क के साथ इसके लॉंग पूरे रिवियू भी करूंगी ओके तो वीडियो यह तक एंड़